नमस्कार दोस्तों, रीतिकाल का अगला भाग भाग दस, जिसमें मैंने रीतिकाल के नौ भाग अब तक पढ़ा चुके हैं और रीतिकाल के जितने भी क्वेश्चन थे मोस्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो परीक्षाओं में अधिकतर रिपीट होते हैं और पूछे जाते हैं अधिकतर परीक्षा में, वो सब कवर हो गया है। और ये आज रीतिकाल का लास्ट वीडियो है। अगर आप लोग कहेंगे तो मैं इस पर और वीडियो बना दूंगी, लेकिन जितना भी मैंने बनाया है इतना काफ़ी है जहाँ तक मुझे लगता है। तो शुरू करते हैं। रीतिकाल का नामकरण किस आधार पर किया गया है? तो रीतिकाल का नामकरण रीति तत्वों की प्रधानता के आधार पर किया गया है। रीतिकाल का नामकरण रीति के तत्वों की प्रधानता के आधार पर किया गया है। नेक्स्ट है, केशव की किस कृति को छंदों का अजायब घर कहा जाता है? तो केशव की रामचंद्रिका को छंदों का अजायब घर कहा जाता है। नेक्स्ट है, अंग अंग तरंग उठे द्वैत की परही पनौ रूप अब घर च। यह पंक्ति किस कवि की है? यह पंक्ति घनानंद की है। घनानंद की जो भाषा थी वह ब्रज भाषा थी। घनानंद ब्रज भाषा में रचनाएं करते थे और इनकी भाषा सरल एवं सहज भाषा के कवि थे। इनकी ब्रज भाषा का माधुर्य उनके कवित्व समयों में अपने चरम उत्कर्ष पर विद्यमान थी। नेक्स्ट है, यहाँ नारी कोई व्यक्ति या समाज के संगठन की इकाई नहीं, यथासंभव मुक्त विलास का एक उपकरण मात्र है। यही विचार रीतिकालीन नारी के विषय में किस समीक्षक का है? तो यह नारी के विषय में हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा है। नेक्स्ट है, रीति काव्य की भूमिका के लेखक। रीति काव्य की भूमिका जो है डॉक्टर नगेंद्र ने लिखा है। नेक्स्ट है, नहीं पराग नहीं मधुर मधु नहीं विकास यही काल, अली कली ही सो विधाओ आगे कौन हमाल। यह जो है रीतिकाल का दोहा है, इसमें अन्योक्ति, इसमें कौन सा अलंकार है? तो इसमें अन्योक्ति अलंकार है। कभी कभी नेट में भी पूछ लेता है कविताओं को रखकर कि कौन सा अलंकार है, कौन सा छंद है, तो ये इम्पॉर्टेंट है, कई बार ये पूछा गया है, तो इसमें अन्योक्ति अलंकार है। नेक्स्ट है, भूषण की काव्य कला में कौन सा गुण नहीं है? तो भूषण की काव्य कला में भाषा का अनुपम सौंदर्य नहीं है। नेक्स्ट है, घनानंद की प्रेमिका का क्या नाम था? घनानंद की प्रेमिका का नाम सुजान था। नेक्स्ट है, घनानंद के काव्य में काव्य में प्रधानता है, काव्य में प्रधानता है। तो घनानंद की प्रेमिका, जैसे कि मैंने कई वीडियो में बताया है कि घनानंद की प्रेमिका सुजान थी और उन्हीं के वियोग में इन्होंने रचनाएं लिखी। तो जाहिर सी बात है जो वियोग व्यथा से आ, में जो है रहेगा तो वह वियोग रचनाएं ही लिखेगा। तो इनकी अधिकतर रचनाएं जो है वियोग श्रृंगार की है, जिसमें इन्होंने सुजान को लेकर लिखा है वियोग श्रृंगार। नेक्स्ट है, हिंदी के इतने सारे कवियों के बीच घनानंद ही अपने आंसुओं से रो रहे हैं, किराए के आंसू से नहीं। यह कथन किसका है? तो यह रामधारी सिंह दिनकर ने कहा है। नेक्स्ट है, भाषा के लक्षण और बल की सीमा कहाँ तक है, इसकी पूरी जानकारी इन्हीं को थी। घनानंद के विषय में यह कथन किसने कहा? तो यह आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने घनानंद के विषय में कहा है। नेक्स्ट है, हिम्मत बहादुर बिरदावली के रचयिता। तो हिम्मत बहादुर बिरदावली के रचयिता पद्माकर हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, घनानंद किस राजा के दरबार में थे? तो घनानंद मोहम्मद शाह रंगीले के दरबार में थे। नेक्स्ट है, छत्रसाल कहाँ के शासक थे? इनकी वीरता का वर्णन भूषण ने किया है। तो छत्रसाल जो है पन्ना के शासक थे। पन्ना एक राज्य था, वहाँ के शासक छत्रसाल थे और भूषण इन्हीं के जो है राजकवि थे। नेक्स्ट है, रीतिकाल के सभी रीत ग्रंथकार आचार्य कोट में नहीं आते हैं। क्यों? क्योंकि जो रीतिकाल के आचार्य थे उनके जो गुण होते थे वो उनकी रचनाओं में गुण होता था, श्रृंगार होता था, मतलब आदि होते थे, और इनमें इसलिए नहीं आते थे क्योंकि उन्हें आचार के गुण नहीं थे। जो एक आचार्य होने में गुण होने चाहिए वह नहीं थे, इसलिए उन्हें आचार्य कोट में नहीं रखा गया। और उन्होंने शब्द शक्ति का विवेचन बहुत कम किया है। उनके द्वारा किया गया काव्यांग निरूपण अधूरा अपर्याप्त था, इसलिए जो है कुछ लोगों को रीतिकाल के सभी रीति ग्रंथकार आचार्य कोटि में नहीं आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, केशव की वह रचना कौन सी है जो रोम राम कथा पर आधारित है? तो केशव ने रामचंद्रिका को जो है रा, राम कथा पर आधारित लिखा है। नेक्स्ट पॉइंट है, लक्ष्मण शतक किसका ग्रंथ है? लक्ष्मण शतक खुमान रास खुमान का ग्रंथ है। नेक्स्ट पॉइंट है, हम्मीर रासो किसने लिखा? तो हम्मीर रासो जोधराज ने लिखा है। नेक्स्ट है, वीर विनोद किसने लिखा? तो वीर विनोद बांकी दास ने लिखा है। नेक्स्ट पॉइंट है, ज्ञान दीपक, ज्ञान दीपक किसका ग्रंथ है? ज्ञान दीपक दरिया साहब ने लिखा है, दरिया साहब का है। नेक्स्ट पॉइंट है, घट रामायण रतन सागर किसका ग्रंथ है? यह तुलसी साहब ने लिखा है। रीतिकाल में भी एक तुलसी थे तो उन्होंने लिखा है। नेक्स्ट पॉइंट है, गुरु अनन्य किसका ग्रंथ है? तो शिव नारायण का ग्रंथ है गुरु अनन्य। नेक्स्ट पॉइंट है, आदि ग्रंथ किसने लिखा है? तो आदि ग्रंथ गुरु तेग बहादुर ने लिखा है। नेक्स्ट पॉइंट है, आनंद घन चौबीस किसने लिखा है? तो आनंद घन चौबीस आनंद घन ने लिखा है। नेक्स्ट पॉइंट है, सहज प्रकाश किसका ग्रंथ है? तो सहज प्रकाश सहजो बाई का ग्रंथ है। सहजो बाई और दयाबाई दोनों जो है चचेरी बहनें थी और संत चरणदास की यह दोनों शिष्या थी। नेक्स्ट पॉइंट है, अवध सागर और अष्टाम प्रसंग किसका ग्रंथ है? अवध सागर अष्टाम प्रसंग जानकी रसक शरण का ग्रंथ है। नेक्स्ट पॉइंट है, चंद्राभरण किसका ग्रंथ है? चंद्राभरण गोप कवि का ग्रंथ है। नेक्स्ट पॉइंट है, अध्यात्म रामायण और मिथिला खंड किसका ग्रंथ है? अध्यात्म रामायण और मिथिला खंड नवल सिंह का ग्रंथ है। आनंद रघुनंदन नाटक और रामचंद्र की सवारी किसका ग्रंथ है? तो यह विश्वनाथ सिंह ने लिखा है। आनंद रघुनंदन नाटक और रामचंद्र की सवारी विश्वनाथ सिंह ने लिखा है। नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट है, ब्रज विलास किसने लिखा है? तो ब्रज विलास ब्रजवासी दास ने लिखा है। तो दोस्तों जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि जो है UGC NETJRF का जो फॉर्म है वह तीस लास्ट डेट है, कल भी बताया था, और आज उसका लास्ट डेट है तीस जून, जो कि आप लोग फिल कर लीजिए। हो सकता हो डेट बढ़े, लेकिन काफ़ी बढ़ चुका है, लगभग एक महीने डेट बढ़ चुके हैं। अब तक तो एग्ज़ाम जुलाई में होने वाला था, तो इसलिए आज जिस जिसने ना फॉर्म फिल किया हो आज फिल कर ले, आज लास्ट डेट है। तो मेरी वीडियो आप लोगों को कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद दोस्तों।